हाय फ्रेंड्स, मैं हूं संजू और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल sanju stock। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को दबाइए ताकि आपको मेरी वीडियो इसी तरह से मिलती रहे। So without wasting any time let's start it. So दोस्तों, आज हम बात करेंगे वेदों के बारे में। वेद कितने प्रकार के होते हैं, उनके क्या क्या नाम हैं और उपनिषद, वेदांग एवं अठारह पुराण, छह शास्त्र। तो आपने सुना ही होगा कि चार वेद हैं, छह शास्त्र हैं और अठारह पुराण हैं, लेकिन हम उनके नाम नहीं जानते। तो आज हम उन्हीं के नाम आपको बताने जा रहे हैं। तो शुरू करते हैं वेदों के बारे में। तो वेद चार प्रकार के होते हैं जिनके नाम निम्नलिखित हैं। पहला ऋग्वेद, दूसरा yajur veda, तीसरा सामवेद, चौथा अथर्ववेद। ऋग्वेद को विश्व का प्राचीनतम साहित्य होने का गौरव प्राप्त है। उपवेद, चारों वेदों के क्रमशः चार उपवेद हैं। पहला स्थापत्य या शिल्पवेद, धनुर्वेद, गंधर्ववेद और आयुर्वेद। फिर उसके बाद बात करेंगे उपनिषद के बारे में। उपनिषद, उपनिषदों की संख्या बारह है। पहला ईश उपनिषद, दूसरा केन उपनिषद, तीसरा कठ उपनिषद या कठो उपनिषद भी कहते हैं, चौथा प्रश्न उपनिषद, पांचवा मुंडक उपनिषद, छठवां मांडुक्य उपनिषद, सातवां तैत्तिरीय उपनिषद, आठवां ऐतरेय उपनिषद, नौवां छंदोग्य उपनिषद, दसवां कौशितकी उपनिषद, ग्यारहवां बृहदारण्यक उपनिषद, बारहवां श्वेताश्वतर उपनिषद। हमारा आदर्श राष्ट्रीय वाक्य सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद से लिया गया है। इसके बाद हम बात करेंगे वेदांगों के बारे में। वेदांग, वेदांगों की संख्या छह है, जिन्हें शास्त्र भी कहा जाता है। पहला शिक्षा शास्त्र, दूसरा कल्पशास्त्र, तीसरा व्याकरण शास्त्र, चौथा निरुक्त शास्त्र, पांचवा छंद शास्त्र एवं छठवां ज्योतिष शास्त्र।
छह शास्त्र अग्रलिखित छह दर्शन के नाम पर जाने जाते हैं। छह शास्त्र के नाम इस प्रकार हैं। पहला न्यायशास्त्र, दूसरा वैशेषिक शास्त्र, तीसरा सांख्य शास्त्र, चौथा योग शास्त्र, पांचवा मीमांसा शास्त्र, छठवां वेदांत शास्त्र। उसके बाद बात करेंगे पुराणों के बारे में। पुराणों की संख्या अट्ठारह है। पहला ब्रह्म पुराण, दूसरा पद्म पुराण, तीसरा vishnu purana, चौथा वायु पुराण, पांचवा भागवत पुराण, छठवां नारद पुराण, सातवां मार्कंडेय पुराण, आठवां अग्नि पुराण, नौवां भविष्य पुराण, दसवां ब्रह्म वैवर्त पुराण, ग्यारहवां लिंग पुराण, बारहवां वराह पुराण, तेरहवां स्कंद पुराण, चौदह वामन पुराण, पंद्रह कूर्म पुराण, सोलह मत्स्य पुराण, सत्रह गरुड़ पुराण एवं अठारहवां और अंतिम ब्रह्मांड पुराण। इसके अतिरिक्त दो महत्वपूर्ण ग्रंथ हैं जो महाकाव्य और खंडकाव्य के रूप में हैं, जो इतिहास के प्रमुख प्रामाणिक साहित्य ग्रंथ के रूप में स्वीकार किया जाता है। पहला रामायण, जिसे आदि काव्य एवं महाभारत, जिसे जय संहिता के नाम से जाना जाता है। इसके बाद श्रीमद् भगवद गीता एवं तुलसीदास रचित रामचरितमानस का भी हमारे शास्त्रों में विशेष स्थान है। तो दोस्तों, आज हमने बात किया वेदों, उपनिषद, वेदांग, शास्त्र, पुराण एवं हमारे मुख्य धर्म ग्रंथों के बारे में। तो इसी के साथ हम आपसे विदा चाहते हैं। So thanks for watching and subscribe my channel.